आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, जब अभी मैं यहाँ पर वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज है 8 सितंबर 2024, एक बज के उन्नीस मिनट हुआ है और अभी तक IGNOU ने December 2024 एग्जाम के लिए जो EXAM FORM है वो जारी नहीं किया है। तो आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि EXAM FORM अभी तक क्यों नहीं आया है, इसके पीछे क्या रीजन है और कब तक EXAM FORM जारी किया जा सकता है IGNOU की तरफ से। तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले IGNOU में यह होता है कि आपके पास जितने भी सब्जेक्ट रहते हैं सभी का आपको Assignment बना करके सबमिट करना होता है और IGNOU ने आपके लिए Assignment का क्वेश्चन पेपर अपडेट कर दिया है, आप Assignment बना सकते हैं। अगर Assignment बनाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि Assignment का आंसर नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इस WhatsApp Number पर हमारी टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और जो Assignment का आंसर है पीडीएफ फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। जो WhatsApp Number है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। और अब बात करते हैं अपनी इस वीडियो के बारे में। तो अभी जब मैं यहाँ पर वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी का डेट और टाइम आप देख सकते हैं। IGNOU ने December 2024 एग्जाम के लिए EXAM FORM अभी तक जारी नहीं किया है और IGNOU की तरफ से जो डेट शीट जारी किया गया उसमें यह बताया गया है कि निर्धारित समय से एग्जाम फीस सबमिट करने के लिए जो पोर्टल है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। और नॉर्मली ये रहता है कि दिसंबर एग्जाम के लिए सितंबर के फर्स्ट वीक में EXAM FORM आ जाता है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि December 2024 एग्जाम के लिए EXAM FORM अभी तक क्यों नहीं आया है, इसके पीछे क्या रीजन है। तो आप सभी को पता होगा कि IGNOU का एक पोर्टल है जिसका नाम है स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल। यहाँ पर जब आप अपने अकाउंट को लॉगिन करते हैं तो आपका यहाँ पर सभी डिटेल्स दिखाया जाता है। साथ ही में यहाँ पर आपको कोर्स का डिटेल्स भी दिखाया जाता है कि आपके पास कितने सब्जेक्ट है, कितने सब्जेक्ट का आपको Assignment बनाना होगा, कितने का एग्जाम देना होगा। तो यहाँ पर जो आपका पूरा डिटेल्स रहता है, ये सभी डिटेल्स को जो है जो EXAM FORM का पोर्टल है यहाँ पर अपडेट किया जाता है। यानी कि यहाँ का जो पूरा डेटा है स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल का वो पूरा फैच किया जाता है EXAM FORM के पोर्टल पर। आपने कुछ दिनों से देखा होगा कि जो EXAM FORM का पोर्टल है और साथ ही में ये जो आपका स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल है और IGNOU का जो मेन Website है, इसके अलावा और भी कई Website है, वो ज्यादातर डाउन रहता है, वो ओपन नहीं होता है। तो इसके पीछे एक यही रीजन है कि जो आपका डेटा है वो अभी EXAM FORM के पोर्टल पर अपडेट नहीं हुआ है। ये जो आपका स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल है, यहाँ का जो पूरा डेटा है जब फैच हो करके EXAM FORM के पोर्टल पर अपडेट कर दिया जाएगा उसके बाद ही आपका EXAM FORM स्टार्ट किया जाएगा December 2024 एग्जाम के लिए। और देखा जाए तो अभी भी जो स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल का डेटा है पूरी तरीके से EXAM FORM के पोर्टल पर अपडेट नहीं हुआ है, इसमें कुछ दिनों का और समय लग सकता है। तो एक यही रीजन है जिसके वजह से अभी तक आपका EXAM FORM नहीं आया है। जैसे ही आपका पूरा डेटा स्टूडेंट मैनेजमेंट पोर्टल का EXAM FORM के पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा तो आपका EXAM FORM December 2024 एग्जाम के लिए स्टार्ट कर दिया जाएगा। और वहीं बात करें कि EXAM FORM कब से स्टार्ट किया जा सकता है, तो वह स्टार्ट होने को कल भी हो सकता है, परसों भी हो सकता है। अगर बाई चांस किन्हीं कारणों की वजह से कल परसों नहीं हो पाता है तो 15 सितंबर से पहले पहले जो आपका EXAM FORM है December 2024 एग्जाम के लिए स्टार्ट कर दिया जाएगा। बाकी जैसे ही स्टार्ट हो जाता है मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से डिटेल में बता दूंगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।